हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, कैसे हो सभी दोस्तों। एक बात थी जो आपके साथ शेयर करनी थी। एक्चुअली क्या हुआ, अभी मैं छब्बीस तारीख को, छब्बीस दिसंबर को डॉक्टर से मिलने गया था। वहाँ पर काफ़ी मुझे चलना पड़ा, जैसा कि मैंने वीडियो में बताया भी था। और उसके बाद अट्ठाईस तारीख को, अट्ठाईस दिसंबर को वहाँ भी मैं गया था। मेरी बेटी का बर्थडे था तो काफ़ी जगह हम लोग घूमने गए थे, तो वहाँ पे भी मुझे बहुत ज़्यादा चलना पड़ा। इस वजह से दोस्तों क्या हुआ कि मेरे पैर में दर्द होने लगा और नीचे एंकल की साइड में जहाँ पे स्क्रू लगे हुए हैं वहाँ पे मुझे दर्द हो रहा था। मैं चल रहा था तो मुझे दर्द महसूस हो रहा था, ऐसा लग रहा था जैसे कि पिन जैसी चुभ रही हो। दोस्तों मुझे काफ़ी टेंशन हो गई, मैंने सोचा क्या करूँ फिर, और डॉक्टर के पास भी मुझे जाना है अगले हफ्ते में, तो फिर अभी मैं क्या करता मेरी समझ में नहीं आया। और दर्द की जो मेडिसिन है वो मैं खाता नहीं हूँ एक्चुअली, क्योंकि दर्द की मेडिसिन खाने से हड्डी जल्दी नहीं जुड़ती, इसलिए मैं उसका यूज नहीं करता हूँ। थोड़ा बहुत जो दर्द हो रहा था उसे मैंने ऐसे ही सहन किया। अभी दोस्तों क्या है, फिर उसके बाद दो दिन उनतीस दिसंबर और तीस दिसंबर मैं बिल्कुल भी वॉकिंग करने के लिए नहीं गया, मैं टहलने भी नहीं गया। तो उससे क्या हुआ, जब दो दिन मैंने रेस्ट किया तो मुझे काफ़ी आराम मिला। और अभी मॉर्निंग में मैं उठा तो मैं चल के देखा कि मुझे दिक्कत नहीं हुई। तो अगर दोस्तों किसी के साथ ऐसी प्रॉब्लम होती है और अचानक से दर्द होने लगता है तो मैं तो यही कहूँगा कि आप थोड़ा सा रेस्ट करें और पैर पे लोड ना डालें, तो हो सकता है आपकी प्रॉब्लम थोड़ी सॉल्व हो पाए और आपको दिक्कत ना हो, क्योंकि मेरे साथ ऐसा ही हुआ है। और छब्बीस तारीख को मैं काफ़ी चला था, लगभग सिक्सटी नाइन हंड्रेड स्टेप चला था मैं। मैं आपको स्क्रीनशॉट दे दे रहा हूँ, आप देख सकते हैं। सिक्सटी नाइन हंड्रेड स्टेप काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि अभी साढ़े तीन महीने तो मेरे फ्रैक्चर को ही हुए हैं, पैर इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं हुआ है। हालांकि जुड़ तो चुका है, लेकिन पूरी तरह से जुड़ा है नहीं जुड़ा है ये भी नहीं पता, क्योंकि डॉक्टर तो बताते हैं कि आपकी जो recovery है वो ज़्यादा अच्छी नहीं हो रही है, थोड़ी स्लो हो रही है, तो मुझे नहीं पता है कितना जुड़ा होगा। एक्सरे अभी मैं अगली बार जब जाऊंगा डॉक्टर के पास तभी होगा। और उसके बाद अट्ठाईस तारीख को लगभग बयालीस सौ स्टेप में चला हूँ। एक्चुअली क्या हुआ था, उसको मैंने पहले ऑन नहीं किया था स्टेप मॉनिटर को, तो बयालीस सौ स्टेप काउंट उसमें आया है। हालांकि मैं चला तो थोड़ा ज़्यादा ही हूँगा, क्योंकि मैं जब घर से बाहर निकल गया था और तब मुझे रास्ते में याद आया, तब मैंने उसे ऑन किया। ठीक है दोस्तों, अगर आप लोग भी जाते हैं वॉकिंग करते हैं तो मुझे लगता है आपको स्टेप मॉनिटर रखना चाहिए मोबाइल में, उससे आपको ये अंदाज़ा लग जाता है कि आप कितना चल पा रहे हैं।
ठीक है। उस तरह से आप अपनी लिमिट बढ़ा भी सकते हैं, क्योंकि अगर आप डेली एक किलोमीटर चल रहे हैं और आपको दिक्कत नहीं हो रही है तो फिर आप थोड़ा सा और बढ़ा सकते हैं। आप कैलकुलेशन कैसे करेंगे, इसके लिए आपके पास स्टेप मॉनिटर होना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी जानकारी थी आज की, और बस बाकी मैं आज फील्ड में जाऊंगा, फिर मैं वहां जाके एक वीडियो शूट करूंगा कि अभी कितना मुझे आराम हुआ है, कितना फ़ायदा हुआ, मैं कितना चल पा रहा हूँ। इसके ऊपर भी मैं जल्द ही वीडियो बनाने वाला हूँ और जल्दी आपको वीडियो मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों अगर आपने मेरे पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट दी हुई है, आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। चैनल पे जाके आप प्लेलिस्ट सेलेक्ट कर सकते हैं, Bonefracture नाम से प्लेलिस्ट है, आप वहाँ पे जाके पिछले वीडियो देख सकते हैं जिनमें काफ़ी अच्छी जानकारी दी गई है कि आपकी हीलिंग कैसे अच्छी होगी, आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। और दोस्तों मैंने आपको बताया था पिछले वीडियो में कि मैंने हड़जोड़ का जो एक टैबलेट है हिमालया का, वो मैंने मंगवाया था, वन नाइन्टी रुपीज़ का पड़ा था मुझे, और वो भी मैंने लेना स्टार्ट कर दिया है। अभी तीन चार दिन हो गए हैं मुझे उसे लेते हुए। दोस्तों अगर आप लोग हड़जोड़ प्लांट लेना चाहते हैं तो काफ़ी अच्छा रहेगा, क्योंकि उससे हीलिंग बहुत अच्छी होती है। अगर आपको नहीं मिल पा रहा है, आपके आसपास नहीं है, तो आप उसको अमेजोन से ऑर्डर भी कर सकते हैं, वहाँ से आपको मिल जाएगा। मेरे एक फ्रेंड ने कमेंट करके मुझे बताया था कि आपको अमेजोन से ले लेना चाहिए था, क्योंकि मुझे भी पता नहीं था। तो आप चाहें तो अमेजोन से मंगा लें, एक प्लांट मंगा लें और उसका यूज करें, क्योंकि उससे recovery बहुत जल्दी होती है, बहुत अच्छी होती है। तो आप उसे ट्राई कर सकते हैं, उसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है। बस यह है कि उसे लेते हुए थोड़ी सावधानी रखनी होती है। और बस दोस्तों यही था आज के लिए। और दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दो अगर आपको अच्छी लगती है तो। और बस अपने दोस्तों को भी अगर मन करे तो शेयर कर दो। सो अपना अपना ख्याल रखिए, कोई दिक्कत परेशानी है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैंने WhatsApp ग्रुप का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां जाके ज्वाइन कर सकते हैं। आप पर्सनली भी पर्सनली भी अपनी बात को शेयर कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, काफ़ी सारे फ्रेंड्स हमारे ग्रुप में ज्वाइन हुए हैं, आप भी ज्वाइन कर सकते हैं। पर दोस्तों अगर आप ग्रुप में ज्वाइन करते हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, उसके बाद ग्रुप में ज्वाइन करना, नहीं तो फिर आपको उसका कोई बेनिफिट नहीं मिल पाएगा, आपको आपकी बात का जवाब नहीं मिल पाएगा। इसलिए आप चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। So thank you friends video देखने के लिए। आज के लिए यही था, और मैं जाऊंगा फील्ड में, फिर उसका एक वीडियो बनाऊंगा, वो मैं आपको अगले वीडियो में दिखाऊंगा। Thank you friends.